हाई हैलो इंस्टेंस रेसिपे उच्छोनाली में सबका स्वाकत है और आज हम बनाने वाले हैं माइक्रोवेव में डाल तड़का आप देख सकते हैं कितना बड़ी है तरीके से मैंने डाल तड़का बनाया है चलो तो रेसिपे को स्टार्ट करते हैं रेसिपे को स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरे चानल पर आपको बहुत सारी माइक्रोवेव की रेसिपी मिल जाएगी microwave में डाल तटका बनाना बहुती easy process है सिर्फ हमें अच्छी तरह से डाल को microwave में पकाना पड़ता है सब्से पहले हम डाल को microwave में cook कर्के लेंगे यहाँ पे मैंने 1 cup डाल लिया है यहाँ पे मैंने तूर दाल, मसूर डाल और मुग डाल का mixture लिया है डाल को मैंने तो घंटा पानी में अच्छी तरह से भीगो के रखा था और अब हम इसे माइक्रोवे में कूक करके लेंगे हम इस डाल को काच के बाहूल में कूक करेंगे दो घंटा दाल हम अच्छी तरह से पीगो के रखोंगे तो हमारी दाल अच्छी तरह से जल्दी से पक जाती है हमारी दाल अच्छी तरह से कुखोने के लिए हम इसमे वन टेबल स्पून ओयल डालेंगे और उसके साथ हम आदा टेबल स्पून हल्दी पावडर भी डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे डाल अच्छी तरह से पकने के लिए हैं अब हम इसमें 2 glass पानी आड़ करेंगे हम जो पानी पीने का glass यूज करते हैं वैसे वाले मैंने glass यूज किया है यहाँ पर एक बार हम डाल को अच्छी तरह से चमस्ते हिला के लेंगे मेरे पास LG का all-in-one conventional oven है अभी मैं बावल को अंदर रख रही हूँ और अब हम इसे हाई पावर पे सबसे पहले मैं सेवन मिनिट्स के लिए लगा रही हूँ सेवन मिनिट्स हो गए है और अब हम उपन कर रहे हैं माइक्रोवेब अमारी डाल पकना स्टार्ट हो गया है आप देख सकते हैं यहाँ पे अब हम पीर से माइक्रोवेब का बटन दबाके हाई पावर पर लगाएंगे 900 पर अभी मैं 8 मिनिट्स का टाइम लगा रही हूँ और यहाँ पे हमारे 8 मिनिट्स भी हो गए है और अब हम देख लेते हैं हमारी डाल कितनी पक गई है और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी डाल बहुत ही बढ़िया तरीके से पक गई है एक बार अच्छी तरह किसे खिला के लेंगे अल्मोस्ट हमारी डाल पक गई है लेकिन अब भी लगता है और टू मिनिट्स के लिए लगाना पड़ेगा माइकरो का बटन दबाके हाई पावर पे अभी में टू मिनिट्स के लगा रही है और यहाँ पे हमारे टू मिनिट्स हो गए है और हमारी डाल बहुत ही बढ़िया तरीके से कुक हो गई है आप देख सकते हैं जिस तरह से हम कुकर में डाल पकाते हैं वो उसी तरह कैसे हमारी ये डाल माइक्रोवेव में भी अच्छी तरह से पक गई है मुझे टोटल 17 मिनिट्स लगे है माइक्रोवेव में हाई पावर पे डाल को कुक करने के लिए मैं अब भी दिखा रही हूँ आपको मैशर से मैं मैश करके ले रही हूँ यहाँ पे हमारी डाल माइक्रोवेव में पके कुक होके रेडी हो गई है अब हम डाल तड़का बनाएंगे इसलिए मैं यहाँ पर बावल लिया है काज का इसमें मैं अभी टू टेबल स्पून गी आड़ कर रही हूँ गी का तड़का लगाने से डाल प्राय को डाल तड़की को अच्छा स्वा दाता है अब हम इसमें वन टेबल स्पून राई आड़ करेंगे साथ में वन टेबल स्पून जीरा आड़ करेंगे वन पिंच हींग और थोड़ी सी हल्दी आड़ करेंगे माइक्रोवेब करने से पहले हम इस सब को मिक्स करेंगे अच्छी तरह से और इसे हम अभी टू मिनिट्स के लिए माइक्रोबेव करके लेंगे ओपन करके अभी अंदर रख रही हूँ हाई पावर पर हम टू मिनिट लगा लेंगे टू मिनिट्स हो गए हम देख लेते हमारा तड़का अच्छी तरह से हो गया है अब हम बावल को बाहर निकालेंगे थोड़ा सा और इसमें हम एक प्याज डालेंगे कटा हूँ अदरक थोड़ा सा डालेंगे वन टेबर स्पून और साथ की 7-8 लसुन की कलिया में चॉप करके लिए और भी डालेंगे इससे बहुत अच्छा अरोमा आता है हमारे डाल तड़के को अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे और फिर से हम इसे 2 मिनिट्स के लिए माइक्रोवेव करके लेंगे मैक्रो का बटन दबा के हाई पावर पे 2 मिनिट्स के लिए लगा लेंगे हमारे 2 मिनिट्स हो गए है अब हम बावल को बाहर निकालेंगे अब हम इसमें टमाटर डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे साथ ही हम इसमें 1 टेबल स्पुन हम इसमें धना पावडर आड़ करेंगे धनिया पावडर स्वाधा नुसार नमक आड़ करेंगे और एक टेबल स्पुन रेड़ चिली पावडर डालेंगे इसे हम अच्छी तरह से अभी मिक्स करके लेंगे और दो मिनिट के लिए इसे हम माइक्रोव करके लेंगे माइक्रो का बटन दबा के हाई पावर पे टू मिनिट्स के लिए लगा लेंगे हमारे टू मिनिट्स हो गए है अब हम बावल को बाहर निकालेंगे यहाँ पे हमारा फर्स टड का रेड़ी हो चुका है अब हम इसमें ये पकी हुई डाल डालेंगे मिक्स करके लेंगे अच्छी तरह से इसमें थोड़ा सा आधा ग्लास मैंने पाने डाल के लिया है अब इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे उपर से थोड़ा सा धनिया डालेंगे और इसे हम माइक्रोवेव में रखके फिर से तू मिनिट्स के लिए माइक्रोवेव करके पकाएंगे माइक्रोव का बेटन दबा के हाई पावर पे तू मिनिट्स के लिए लगा लेंगे बावल को हम बाहर निकालेंगे अभी और यहां हमारा तड़का अल्मोस्ट रेडी है देख सकते हैं आप हमारे डाल रेडी है अब हम इसे तड़का देंगे यहाँ पर मैं सबसे पहले वन टेबल स्पूल ओईल ले रही हूँ और वन टेबल स्पूल मैं ने यहाँ पर गी लिया है कि सबसे पहले हम इस दोनों को गरम करके लेंगे मैक्रो का बटन दबाके हाई पावर पर हम इसे एक मिनिट के लिए गरम करेंगे कि अच्छी तरह से गरम हो चुका है अब हम इसमें वन टेबल स्पूल जीरा आड़ करेंगे त्री मैंने यहाँ पर रेड चिली लिए है ड्राय वाली और हम इसमें वन टेबल स्पून रेड चिली पावडर आड़ करेंगे मिक्स करके लेंगे अच्छी तरह से और फिर से एक मिनिट के लिए माइक्रोवेव करके लेंगे और हमारा भी तड़का रेड़ी हो चुका है आप देख सकते हैं और तड़के को हम अभी आड़ करेंगे और ये हमारा माइक्रोवेव में डाल दड़का बनके रेड़ी हो चुका है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को जरू लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंड कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए फिर मिलते हैं ऐसे खेल्दी और टेस्टी रेसिपे के साथ तब तक धन्यवा थैंक यू